नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. हिंदू धर्म में गंगा दशहरा का त्यौहार बहुत महत्व रखता है और गंगा दशहरा यानी माँ गंगा के स्वर्ग से धरती पर आने का दिन। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार गंगा दशहरा पर माँ गंगा की पूजा करने से उनकी असीम कृपा प्राप्त होती है और इस पावन मौके पर पतित पावनी गंगा में डुबकी लगा लें तो सारे पाप ही धुल जाते हैं। तो इस बार गंगा दशहरा रविवार 20 जून को है। गंगा दशहरा के दिन जो त्यौहार है, चूँकि इस दिन माँ गंगा की ही कृपा नहीं मिलती बल्कि शिव जी का आशीर्वाद भी मिलता है और तमाम ग्रहों की पीड़ाओं से मुक्ति भी प्राप्त होता है। आप वैसे तो इस दिन जाने अनजाने जो भी आपसे पाप हुए हैं उससे मुक्ति पाने के लिए आप इस दिन स्नान भी करते हैं और दान भी करते हैं। लेकिन आज हम आपको एक खास बात बताएंगे कि गंगा दशहरा के दिन क्या खाना चाहिए। देखिए, लोक मान्यताओं में गंगा दशहरा के दिन कुछ ऐसी वस्तु है जिसे खाने से, वैसे तो ये अमृत फल है, खाने से जीवन के कष्ट मिटते हैं, जीवन में खुशियाँ आती हैं, जीवन में परेशानियाँ समाप्त होती है। और वो वस्तु है तीन वस्तु, उसमें से कोई भी एक चीज़ जो भी आपके पास है आप ज़रूर खा लीजिएगा पूरे परिवार के साथ, क्योंकि ये वस्तुएं आम है, आपके पास भी होगा, आपका घर में भी होगा। और पहला है आम। तो आम का फल आपके घर में ज़रूर होगा, ज़रूर खाइए। कुछ खाएं ना खाएं, आम एक भी आम खरीद के ले आइए। वैसे तो इस बार आम का सीजन अभी चल रहा है तो आम ले आइए और सब मिलकर खाइए। कटहल, पका हुआ कटहल ये आपको मार्केट में मिल जाएगा, इस समय मिलता है गंगा दशहरे के समय, तो आप खा सकते हैं। जामुन, तीनों में से कोई भी एक वस्तु, उसमें सबसे ज़्यादा मुख्य है आम और कटहल। तो तीनों में से जो भी मिले ज़रूर खा लें। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।